हाई कासे सब लोग वैसे तू कई तरफी के तरफील से अवेलेव VS अवेलेबर होते मेसे उस्टोकी ने ए एक एक सिर्वरस्टिंग लेकिन अवामस्त मैं एपना में डॉगिंग सभी लाईव लाईब मेसा ऀसे किया है एक एक फिरफ श्थ सबी एक आपर चेक किया है आगे जाकर मैं आपको बताऊंगा कि कौन कौन से hosting, कौन कौन से category में कौन कौन से blogging platform के लिए best होता है लेकिन फिलाल के लिए आज का जो वीडियो हो है यह कि बीगिने के लिए सबसे best and chief shared होस्टिंग कौन सा होना चाहिए या फिर आपको कौन सा लेना चाहिए तो अगर आप एक नया ब्लॉगर हो या फिर बिगिनर हो आप ढूंड रहे हो अपने वर्डप्रेस ब्लॉग के लिए अच्छा सा शेर्ड होस्टिंग तो आपके लिए यह जो वीडियो यह बहुत और उसके बार जाकर आपको एक सेलेशन दोंगा कि कौन सा वाल आपके लिए बेस्ट होगा यह वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको कुछ की नोट्स बता दिना चाहता हो जो कि आपको हर एक होस्टिंग को खरीदने से पहले एप्लाई करना चाहिए इन रूल को ठीके तो यहाँ पर सबसे पहला जो रूष आते हैं हो आता कि आप जो होस्टिंग खरीद हो मंगर आप शेर्ड होस्टिंग खरीद रहे हो तो आप उसको अटलास मंतली मंतली निस और येरली आपको 10,000 से उपर नहीं देना है ठीके अगर आप बिगिनर हो शेर्ड होस्ट के अंदर आ जाएगा तो यह हमारा सबसे पहला रूल है कि अगर हमें मतब एकदम हाइस प्राइस चाहिए तो दस हजार के अंदर होना चाहिए उस होस्टिंग का जो है प्राइस ओके नेक्स्ट जो रूल है वो है उनका कस्टमर सेर्विसेस आप डिफिन डिफिन गूगल पर जो लोग यूज़ कर रहे हैं अपने फेस्बुक ग्रूप पर वर्सबूप पर उनसे पूछ सकते हो और उनसे हैं परस्टमर सब्सक्राइब किस्टमर सब्सक्राइब और आप लोग को देखना होगा क्योंकि आर आफ्टर पर्चेसिंग आपको बहुत सारे पॉब्लिम्स सबसे बेस्ट होगा तीसरा जो रूल है वह आपको और से को वेरिपाइब करना है कि वह जो और साइट है वह एक्च्वल में खुद का सर्वर लेकर बैठा है या फिर तो री सेलिंग कर रहा है री सेलिंग का अगर आपको नहीं पता तो आपको बहुत सारे से मिल जाएंगे इनका लेयाओ तो एकडम बिल्कुल बिल्कुल सेम होता है और जो क्या करते है कि हजार रूपया पे एक करिंख खरीटे आपको सही सरे में तीस तीस दिस रूपया पर महीने कि हिसाब से आपको sell करता है कई पर अगर दिखाए देना 30 रुपिया पर मन्द पचास रुपिया पर मन्द मत लेना बेकार होस्टिंग होता है वो लोग क्या करते हैं इन जैसे फोरी तरीवाद मतब लोडिंग बहुत ही बरबाद चौता जो पॉइंट है वह लोडिंग इसपीड आपका जो वो वह विश्टिंग आप जहां से खरेद रहा होना वो जो मतब उस वोस्ट पर अगर किसी बंदे का मतबब से चीज है सबसे पहले उसका स्पीड चेकर कि उसक उसके बाद आगे हम बरते हैं देखती कि यहां पर कौन-कौन से चूज किन नहीं चूज किया है उनको हम एक एक करके ठीक है तो सबसे पहला जो यहां पर चूजर के लिए वह हमारे पास होस्ट कियद भाइस आपकर बात करें यहांपर पैकेज़ की तो यह पर पैकेजिस चार है यहां पर स्टार्टर हैचिंग हैचलिंग बैबी और बिजनेस तो यहां पर से मैंने इनको बिजनेस प्लान को खरिए तो यहां पर दिखा रहा है ना आपको 50% और फाइप येस के लिए लोगत 349 पर मंत मिलेगा आपको लेकिन आप इसको अगर वन येर कर देंगे तो इसका प्राइस आ जाएगा करीबन करीबन साड़े 500 रुपिया यार घटी मतब सौरी यार क्या बताओ यार अल्लिमिटेड डोमेंस मिलता है आपको बेबी या फिर हैचलिंग से दोनों नहीं है बेबी प्लांस आप चूज कर सकते लेकिन यहां पर यार तीन ड इसमें तीन डोमेंस का सपोर्ट मिलता है तो यह कुछ जमा नहीं का पैकेज उपर से मैंने इनको यूज़् किया था उसका में परसोनल एक्सपीरेंस बताता हूँ आपको परसोनल जो मेरा एक्स्पीरेंस था इनके साथ बहुत ही खराप था यार क्या बताओ इनका कस्टो सर्विसिस को नो वर्किंग मतलब कोई वर्क की नहीं करता एक दो अगर आप यहां पर फाइल अप्लोड किया हो डाउनलोड के लिए तो आपका शेयर डोस्टिंग तो गया ठीक है तो इनका कस्टमर से अब यह बेल जो मुझे इतना अच्छा नहीं लगा था और यह लोग र अगर बोलो होस्टिंग की क्वालिटि की तो इऊन है अच्छा थीक है लेकिन बाकि सारे चीज़ अगर आप समाल सकते हैं तो आप यहां पस्ते पचेस कर सकते हो ठीक है दूसरा जोस्टिंगा आता है वो आता है गोडैडी की तरफ से देखिन गोडैडी जो ह हूं मेनली ड पर जाता है अगर आप एक साल के लिए खरीते हो तो इनका जो प्लान आते हैं वह सबस्ट होगा एक किसी भी बिगिनर के लिए इस या फिस तो अगर आप उससे भी थोड़ा आगे हो आपका बहुत सरे उससे तो अल्टीमेट प्लाइन ले सकते हो लेकिन इसका प्राइज टाइम आपको यहाँ पर थाउजन रूपीज पर मंत के हिसाफ से देना होगा यानि कि वन यार के लिए आपको बारा से चौदा हजार रुप है क्योंकि इसमें जी एस्ट बगरा बहुत सारे कुछ लगता है लेकिन इनका अगर कस्टमर सर्विस की बात करो तो बहुत ही ब पॉबलिम नहीं है आपको आप जब भी चाहिता भी फोन करके इनसे कॉंटक करके अपना पॉबलिम सौर्प कर सकते है ठीक है तो इनका जो है स्री प्रैस की वज़ए से इनका थोड़ा बहुत चक्कर है मतलब उल्टा सिधा है ठीक है उसके बात करते हैं ब्लू होस्ट की जो की धमाके दार से इनका प्रोमोशन होता है यार ना जाने कितने बड़े-बड़े ब्लॉगर्स इनको प्रोमोट करते हैं सब जानते होंगे ठीक है लेकिन यार इसके बताओ तो यार इनकी होस्टिंग मैंने यूज की थी लगबग लगबंग मुझे निराशा ही मिला थ इनका जो प्रो है क्लाउड है बिजनेस है और स्टाइंडर है तो प्रो प्लैन जो है वो बिगिनर्स के लिए सही है यहां पर और वो जो है आपको मिलेगा 399 लेकिन आप अगर रिनुवल के लिए जाएंगे तो आपको और भी ज्यादा कोस्ट पड़ेगा और अगर आप क आपके पास थोड़ा बहुत पैसा जादा है क्योंकि इनका जो मतलब अगर आप होस्टिंग घरिते हो यहां पर से बाइनाव पर क्लिक करते है अगर हम तो यहां पर लाइक मोर दैन बहुत सारा यार करीबन करीबन 19,000 का बढ़ जाता है इनका होस्टिंग अगर इतना कौन देगा यार उसके बाद आता है नेमचीप लेटरल यार अच्छा कंपणी है यह लोग भी मेंली डोमेन का बिजनेस करते हैं लेकिन साइड बै साइड इन्होंने होस्टिंग चालो कर दिया है और यहां पर इनका जो होस्टिंग प्लान से शेयर स्टेलर बिजनेस तो इनका जो मुझे अच्छा लगा वो लगा स्टेलर बिजनेस वाला प्लान इनका कस्टोमर सर्फिस इतना भी अच्छा नहीं कहूंगा मैं लेकिन इनका जो यह ली प्राइज से वह 3,460 रुपया है लेकिन इसमें इतना हाई क्वालिटी और साइट र रुपया पड़ेगा तो यह होस्टिंग भी आप लोग देख सकते हो ठीक है आपको बताऊं कौन से होस्टिंग लेना चाहिए लास्ट में आते हैं हमारे सबसे प्यारा दुलारा रिसेलर क्लब के साथ मेरी बहुत दिनों से परिचाया है इनका होस्टिंग में एडलास टे होस्टिंग ज्यादा से ज्यादा चल जाता है और आप लोग अगर टेक्निकल इपन को फॉलो करते होंगी तो आपको पता ही होगा में शुरुआ से ही इनको मैं सबसे कम है इन सारे होस्टिंग कमपनिस से सबसे कम है क्योंकि इनका रिणुवल्ड कोस्ट यहां पर आपको सामने मिल जाएगा इनका रिणुवल्ड कोस्ट जो है वह 440 रुप्या है दूसरों का थाउजन डेर हजार मतलब बहुत सारा था लेकिन इनका मतलब में रिणुवल्ड को चार्याइस लगें तो आप अपसोच सकते हों कि इनका जो हाईस प्राइब उसका बहुद एसें कोस्ट कितना बढ़ेगा अगर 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 इसके उपर आओगे न आपको लगभ लगभ सेंपनिल वन यहार का अलग प्राइज लेकिन इहां पर अगर इसके उपर आओगे ठीक है तो कोई बात नहीं अगर आप यहां पर से वन मंद का खरी वन येर के लिए खरी तो आपको 220 रुपिया पर मंद के हिसाफ से आपको मिलेगा यानि कि इसका टोटल प्राइस जो हमें पर सकता है उपर से इंडियन सर्वर मिलता है तो अगर इंडियन सर्वर खरीते यहा माचो होस्टिंग कंपरेंस के अंदर से एंडियन चीपेस यह बेस्ट भी है ठीक है चीप का मतब यह नहीं है क्या है क्योंकि मैं परसले खुद हो साइट यूज करता हूं तो फाइनल में आपको बताओ इनके अंदर मुझे अगर मतब डिवाइट करना पड़े लिस्ट के रहेगा ब्लू होस्ट ठीक है तो गाइस अब आप लोग डिसाइड करके हाँ पर चूज कर सकते हैं जोग भी हो से आपको पर्चेस करना है नीचे डिस्क्रिशन में आपको लिंक मिल जाएगा वहाँ पर जाकर आप लोग चेक आउट कर सकते हैं उससे मेरा भी थोड़ा व आप लोग बताना नीचे कमेंट बॉक्स में आपको ओपिनियन्स किया है जितने भी लोगों ने इनका होस्टिंग यूज किये हैं उनके बार में आप एकदम ट्रू फीड़बैक देना कि आपको अच्छा लगा नहीं लगा क्या प्रॉब्लेम सा क्या नहीं था उससे दू आपको देता रहूंगा इस ब्लागिंग माफिया चैनल पर इसी तरह की वीडियो देखने के लिए बने रहें इस चैनल के साथ और मिलते हैं वीडियो पर तब तक के लिए बुट बाई